आज के टाइम में मोबाइल फ़ोन हमारी वो बेसिक नीड बन चुका है, जिसके बिना हमारी ना तो पर्सनल लाइफ चलती है और ना ही professional life. Credit, debit card से लेकर प्राइवेट चैट्स और फाइनेंशियल डिटेल्स तक हमारे इस फ़ोन में सब कुछ सेव होता है। माने हमारा ये स्मार्टफ़ोन वो सीक्रेट बॉक्स है जो हमारे सारे सीक्रेट्स को छिपाए हुए है और ये सीक्रेट्स किसी को पता न चल जाएँ, इसलिए अक्सर लोग फ़ोन में पासवर्ड भी लगाते हैं। पर आजकल के हैकर्स इतने स्मार्ट हो चुके हैं कि वो आपके स्क्रीन लॉक को तोड़े बिना फ़ोन को हैक कर लेते हैं। अब हैकर्स को रोकना तो हमारे बस में है नहीं, पर हम ये तो पता लगा सकते हैं कि हमारा फ़ोन कहीं हैक तो नहीं हो गया है। जी हाँ, और आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे ही तरीके बताने वाला हूँ जिनसे आप जान सकते हैं कि आपका फ़ोन हैक हुआ है या नहीं।
Factified. Facts on your face.
Number one, new application और अननोन ऐप। कई बार हम ऑनलाइन किसी ऐप या फ़ाइल को डाउनलोड कर लेते हैं, ये देखे बिना कि वो साइट सेफ़ भी थी या नहीं। और ऐसी अनसेफ और अननोन वेबसाइट से किसी ऐप या फ़ाइल को डाउनलोड करने से होता यह है कि डाउनलोडेड फ़ाइल के साथ कई बार अनवांटेड ऐप्स भी फ़ोन में इंस्टॉल हो जाते हैं, जो बनाए ही फ़ोन में स्पाइंग के लिए जाते हैं। ऐसे ऐप्स फ़ोन में मौजूद पर्सनल डिटेल्स से लेकर यूज़र की कॉन्टैक्ट डिटेल्स, मेल्स, चैट्स और यहाँ तक कि जीपीएस को भी हैक कर लेते हैं। और अगर आपके फ़ोन में भी कोई ऐसा ही ऐप रनिंग में है जिसे आपने डाउनलोड नहीं किया था तो उसे तुरंत डिलीट कर दें, क्योंकि ये ऐप आपकी डिटेल्स हैकर को पहुँचा रहा है। वहीं कई बार वाईफाई का इस्तेमाल करने पर भी ऑटो डाउनलोड सेटिंग की वजह से अननोन ऐप्स फ़ोन में डाउनलोड हो जाते हैं, जिसे रोकने के लिए आपको करना यह है कि फ़ोन की सेटिंग में जाकर ऑटो डाउनलोड सेटिंग को डिसेबल करना है, ताकि आपकी मर्ज़ी के बिना कोई भी अननोन एप्लीकेशन फ़ोन में डाउनलोड ना हो जाए। Number two, battery drain. Phone की बैटरी वैसे तो कई कारण से डाउन होती है, जैसे फ़ोन में मल्टीपल ऐप्स के इस्तेमाल से या फिर फ़ोन के पुराने हो जाने पर भी बैटरी तेज़ी से गिरती है। पर अगर आपका फ़ोन ज़्यादा पुराना नहीं है और ना ही आप ज़्यादा फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो हो सकता है कि आपका फ़ोन हैक हो गया हो। ऐसा इसलिए क्योंकि मालवेयर और हैकर्स कंट्रोल की वजह से फ़ोन वार्म हो जाता है और फ़ोन की बैटरी तेज़ी से डाउन होने लगती है। ऐसी सिचुएशन में डेटा भी तेज़ी से खत्म हो जाता है। तो अगर आपका फ़ोन ज़्यादा इस्तेमाल किए बिना भी वार्म हो जाता है, बैटरी जल्दी खत्म हो जाती है और डेटा यूजेज भी पहले से ज़्यादा होने लगा है, तो ये साइन है कि आपका फ़ोन हैक हो गया है। अगर आपको फ़ोन में ये साइन नज़र आते हैं तो सबसे पहले रनिंग ऐप्स और साइट्स को चेक करें कि ये आपने कभी इस्तेमाल किए भी थे या नहीं, और फिर आपको ऐसी कोई साइट रनिंग में नज़र आती है तो उसे तुरंत बंद कर दें। मालवेयर से अपने फ़ोन को बचाने के लिए आप फ़ोन में एंटीवायरस भी डाल सकते हैं। नंबर थ्री, टेक्स्ट और calls not made by you. Phone hacked है या नहीं ये जानने का एक और आसान तरीका है, और वो ये कि आप अपने कॉल लॉग्स और मैसेज हिस्ट्री को चेक करें। अगर आपके फ़ोन से कोई अननोन कॉल्स या मैसेजेस किए गए हैं जो आपने नहीं किए और एक से ज़्यादा बार हुआ है, तो यकीनन आपका फ़ोन हैक हो गया है। वैसे तो ऐसा तब होता है जब फ़ोन ज़्यादा हैंग करता है और गलती से कॉल्स या मैसेजेस चले जाते हैं, पर अगर आपके फ़ोन में ऐसा कोई इशू नहीं है और फिर भी आपके फ़ोन से कॉल्स या मैसेजेस सेंड किए गए हैं, तो बेहतर होगा कि आप अपने फ़ोन की सिक्योरिटी को चेक कर लें कि कहीं आपके फ़ोन में कोई स्पाई ऐप या मालवेयर तो नहीं है जो ये सब मैसेजेस और कॉल्स भेज रहा है। Number four, camera.
दोस्तों, आपने Facebook के फाउंडर मार्क जुकरबर्ग की फ़ेमस वायरल फ़ोटो तो देखी होगी, जिसमें उनके लैपटॉप के कैमरे पर टेप नज़र आ रहा है। इस फ़ोटो को देखकर आपके मन में भी ये सवाल तो ज़रूर आया होगा कि मार्क ने अपने लैपटॉप पर आखिर टेप क्यों लगा रखी है? तो दोस्तों, इसका जवाब है हैकिंग। जी हाँ आजकल के हैकर्स इतने एडवांस हो चुके हैं कि अब वो आराम से स्मार्टफोन्स और दूसरे डिवाइसेस के कैमरे को भी हैक कर लेते हैं। यही नहीं, मार्केट में कई ऐसे ऐप भी मौजूद हैं जो लोगों को वेबकैम हैक करने में मदद करते हैं। फ़ोन के कैमरे को हैक कर यूज़र्स की वीडियो कॉल, लाइव स्ट्रीमिंग को रिकॉर्ड करना हैकर के लिए आसान हो जाता है। साथ ही फ़ोन कैमरे के ज़रिए हैकर यूज़र पर भी आराम से नज़र रख सकता है। ऐसे में अगर आपको ये जानना हो कि आपके फ़ोन का कैमरा हैक है या नहीं तो आप सबसे पहले अपने फ़ोन गैलरी को चेक कीजिए। और वो इसलिए क्योंकि अगर कोई हैकर आपके फ़ोन का कैमरा हैक करता है तो रिकॉर्डेड डेटा सबसे पहले आपके फ़ोन में ही स्टोर होगा। ऐसे में अगर आपको अपने फ़ोन में कोई भी वीडियो या फ़ोटो नज़र आती है जो आपने क्लिक नहीं की है तो समझिएगा आपके फ़ोन का कैमरा हैक हो चुका है। नंबर फाइव, पॉपअप्स और changes to your screen. Phone में आने वाले पॉपअप्स और एड्स के पीछे भी मालवेयर ही होता है, जिसके कारण हज़ारों स्पैम पॉपअप्स फ़ोन में आ जाते हैं। और अगर आपके फ़ोन में भी ऐसा हो रहा है तो यकीनन आपको चेक करने की ज़रूरत है कि कहीं आपके फ़ोन में कोई मालवेयर तो नहीं है। यही नहीं, अगर आपके फ़ोन की होम स्क्रीन में चेंजेस आने लगे, वो भी बिना सॉफ्टवेयर अपडेट किए, या फिर आपके फ़ोन में कई ऐसी वेबसाइट बुकमार्क हो जाएँ जो आपने इस्तेमाल ही नहीं की तो ये कुछ साइन है कि आपका फ़ोन कोई और भी इस्तेमाल कर रहा है। खैर, आजकल के हैकर्स इतने तेज तर्रार हो चुके हैं कि इन Signs के बिना भी वो आपके फ़ोन को हैक कर सकते हैं। खास तौर पर अगर आप पब्लिक प्लेस पर फ्री वाईफाई का इस्तेमाल करते हैं या फिर फ़ोन के ब्लूटूथ को दूसरे डिवाइस से कनेक्ट करते हैं तो हाई चांसेस हैं कि आपका फ़ोन हैकर्स के नेटवर्क में आ जाए। और अगर आप चाहते हैं कि आपका फ़ोन हैक ना हो तो टाइम टाइम पर अपने फ़ोन की सफ़ाई करते रहें। चाहे तो फ़ोन में एंटीवायरस इंस्टॉल कर लें, जो आपको प्ले स्टोर पर आराम से मिल जाएँगे। और अगर आप एंटीवायरस इंस्टॉल नहीं करना चाहते तो अपने फ़ोन में ऐसे किसी भी ऐप या अननोन मैसेज और लिंक्स को ना रखें जो आपके काम के नहीं है। वहीं स्पैम कॉल्स पर भी कॉल बैक ना करें, ये भी एक ज़रिया है आपका फ़ोन हैक हो सकता है। खैर, आज की वीडियो में बस इतना ही। Phone hacking से जुड़ी ये सीक्रेट जानकर आपको कैसा लगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर करना। मैं फिर लेकर आऊँगा ऐसा ही एक और मज़ेदार और इंफॉर्मेटिव वीडियो। तब तक अपना और अपने चाहने वालों का रखें ख्याल और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।